इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूँ गूगल पे का यूपीआई पिन चेंज या फिर रीसेट कैसे करें। अगर आप भी अपना गूगल पे का इस्तेमाल करते हैं तो कई बार क्या होता है, कोई आपका यूपीआई पिन देख लेता है तो वो आपका पैसा खाली कर सकता है, या फिर कई बार ऐसा भी होता है हम लोग अपना पिन को भूल जाते हैं। बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाने वाला हूँ कैसे आप अपने गूगल पे का यूपीआई पिन को चेंज कर सकते हैं, रीसेट कर सकते हैं। अगर आपको भी अपना यूपीआई पिन पता नहीं है तो ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल हो सकता है। इस वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिएगा और इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिलता है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे हम अपने मोबाइल फ़ोन के स्क्रीन पे आ गए। तो गूगल पे का यूपीआई पिन को चेंज या फिर रीसेट करने के लिए सबसे पहले तो आपको गूगल पे ओपन कर लेना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास गूगल पे का होम पेज आ गया। अब यहाँ पे डायरेक्ट आपको कहीं पे भी यूपीआई पिन चेंज करने का या फिर रीसेट का बटन देखने को नहीं मिलता है। इसके लिए आपको जो है प्रोफाइल पर क्लिक करना है, ऊपर के साइड में यहाँ पे आना है। अब यहाँ पे आने के बाद सिंपली करना क्या है आपको, यहाँ पे बैंक अकाउंट का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, इस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे आने के बाद आपके गूगल पे के अंदर जितना भी बैंक अकाउंट लिंक होगा सभी का सभी देखने को मिल जाएगा। तो हमारा यहाँ पे एयरटेल पेमेंट बैंक है, इसका मुझे जो है यूपीआई पिन को चेंज करना है, बदलना है, तो इसके लिए हम जो है यहाँ पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे जैसे आप आ जाते हैं, यहाँ पे काफ़ी सारा ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, नीचे के साइड में एक ऑप्शन है फॉरगॉट यूपीआई पिन। सिंपली आपको यहाँ पे फॉरगॉट यूपीआई पिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे आप यहाँ पे आ जाते हैं, आपके बैंक की तरफ से कुछ मैसेज आएगा, आपको इसको इग्नोर करना है। आपको करना क्या है, जो आपका बैंक अकाउंट होता है उसका एटीएम कार्ड आपको लेना है। एटीएम कार्ड में एक 16 अंक का नंबर होता है, कार्ड नंबर, उसका जो है लास्ट का 6 नंबर आपको यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। एटीएम कार्ड के ऊपर ही नंबर लिखा होता है। उसके बाद उसी पे जो है आपको एक्सपायरी महीना और साल लिखा होता है, जिसका मतलब होता है एम एम वाई वाई। तो यहाँ पे जो है आपको वो वाला डिटेल डालने के लिए बोला जाता है। चलिए हम अपना एटीएम कार्ड को देख करके दोनों डिटेल यहाँ पर डाल देते हैं। अब यहाँ पे कार्ड डिटेल डालने के बाद सिंपली हम जो है नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके बैंक की तरफ से ओटीपी आएगा, यहाँ पे आपको अपना ओटीपी डाल देना है। ओटीपी डालने के बाद आपको ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे अब जो है आपको एक नया यूपीआई पिन बनाने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आपको 4 अंक का कोई भी यूपीआई पिन बना लेना है, डाल देना है और पुराना वाला पिन को आपको भूल जाना है। चलिए यहाँ पे हम एक नया यूपीआई पिन बना लेते हैं। यूपीआई पिन बनाने के बाद आपको ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और दोबारा से आपको यही पिन डाल देना है जो आपने अभी डाला है। यहाँ पे दोबारा यूपीआई पिन डालने के बाद आपको जो है यहाँ पे ओके का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इस पर क्लिक कर दीजिए। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद फाइनली आपका यूपीआई पिन चेंज रीसेट हो जाएगा कुछ इस प्रकार से, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप गूगल पे का यूपीआई पिन को चेंज रीसेट कर सकते हैं। इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिला हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।